हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 का सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर triconmity से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न आपके पेपर में आते हैं, उन सभी बहुविकल्पी प्रश्नों को आज एक ही वीडियो में यहाँ पे समाप्त किया जाएगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे जितने भी प्रश्न लिए गए हैं हंड्रेड परसेंटेज आपके पेपर में यहीं से प्रश्न बनेंगे। फ्रेंड्स, इसमें वो सभी प्रश्न लिए गए हैं जो 2023, 2022, 2020, 19, 18, 2017, 2016 में अभी तक triconmity से सवाल बन चुके हैं। कुछ ऐसे भी प्रश्न हैं एक्सपेक्टेड हैं जो बोर्ड 2024 में आने वाले हैं, उन सभी सवालों को यहाँ पे देखेंगे। फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना रिक्वेस्ट करते हैं कि आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे triconmity से संबंधित यदि आपके पेपर में प्रश्न बनेंगे तो आप उस प्रश्नों को आप आसानी से हल कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक चीज़ बता दें आपको कि यहाँ पे सभी प्रश्नों को हल करके बताएंगे और इसके अलावा आपको इसका ट्रिक भी बताएंगे कि बहुविकल्पी प्रश्नों को आप बिना हल किए भी कैसे बहुविकल्पी प्रश्नों को आप इसका ऑप्शन लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सिर्फ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहले नंबर का सवाल है, यहाँ पे देख सकते हैं आप हैं। देखिए क्या है, पहला नंबर आपको पहले इसका विस्तार से बताएंगे, फिर इसका एक ट्रिक भी बताएंगे जिससे आप आसानी से इसको लगा सकते हैं। देखिए, त्रिभुज एबीसी में कोण बी समकोण है, यदि ए बी बराबर तीन, बी सी बराबर चार, ए सी बराबर पाँच, तो साइन ए का मान होगा। देखिए फ्रेंड्स, जब इस सवाल को लगाना रहता है तो आप पहले क्या करते होंगे कि पहले इसका एक त्रिभुज बनाएंगे, समकोण त्रिभुज। देखिए इस प्रकार से आप समकोण त्रिभुज बना लीजिए। देखिए नाम लिखते समय बस आपको ध्यान क्या देना है कि देखिए बी क्या है, समकोण मतलब होता है कि आपका नब्बे अंश का कोण होता है, समकोण मतलब नब्बे अंश का। देखिए नब्बे अंश का कोण यहीं पे बनता है, आप सभी को पता होगा, तो यहाँ पे बी हो जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स आप ए यहाँ पे ले सकते हैं, सी को यहाँ पे ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ए बी का मान दिया है तीन, तो ए बी बराबर हुआ तीन, बी सी का मान चार दिया है तो ये हुआ चार, और ए सी का मान कितना हुआ पाँच, तो ये हो गया पाँच। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से पूछ रहा है आपका साइन ए, यानी कोण ए के हिसाब से पूछेगा। तो देखिए यहाँ पे साइन ए बराबर क्या होता है, तो साइन ए बराबर फार्मूला होता है लंब बटा के क्या होता है फ्रेंड्स, कर्ण होता है, लंब बटा के कर्ण। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे भुजा बता देते हैं। देखिए कोण जो होता है उसके सामने की भुजा हमेशा लंब होता है, इसको आप याद रखिएगा। नब्बे अंश के सामने का जो भुजा होता है वो होता है हमेशा कर्ण, ठीक है, जिसपे ये बना होता है कोण वो होता है आपका आधार, ठीक है। अब यहाँ से बस मान रख लीजिए। देखिए लंब कितना है चार है तो चार कर लीजिए, कर्ण कितना है पाँच है तो पाँच कर लीजिए, ठीक है। और यही साइन ए का मान हो गया, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, ये साइन ए का मान कितना हुआ चार बटा के पाँच। यहाँ पे आप ऑप्शन देख लीजिए तो इसका सही जवाब सी वाला है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए इसको लगाने का तरीका ये है। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका ट्रिक क्या है कि आपको जब भी देखा तीन चार पाँच। तो जब भी ये तीन चार पाँच का रेशियो देगा तो इसमें ये पाँच जो होता है हमेशा कर्ण होता है। क्या होता है? हमेशा आपके क्या हो जाएगा? कर्ण होगा। इन दोनों में चेंज होता रहता है, तो इस प्रकार से आप बना के लगा सकते हैं। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, इस तीन चार पाँच को याद रखिएगा, जिससे आपको कभी भी पाइथागोरस प्रमेय लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगा बहुविकल्पी लगाते समय। इस पॉइंट को आप याद रखिए। देखिए इस पे आप ही आगे सवाल मिलेगा, वहाँ पे हल करके ट्रिक देखिए कितना शानदार ट्रिक है, बताएंगे आपको, ठीक है। आप इसको चुटकियों में सवाल को आप हल कर लेंगे कुछ सेकंडों में। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये अगला नंबर का सवाल है, यहाँ पे देखिए, ठीक है। देखिए इस सवाल को यहाँ पे हल करते हैं, पहले यहाँ से इसको हटा लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे टू टेन तीस अंश upon one plus tan square तीस अंश बराबर होगा। देखिए फ्रेंड्स, इसको लगाने का दो तरीका है। पहला तरीका है लांग विधि और दूसरा होता है साठ विधि। देखिए अब यहाँ से पहले आपको बताते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है कि टू टेन ए बराबर one plus tan square A. आप लांग विधि जान रहे होंगे फ्रेंड्स, लांग विधि में क्या है कि टेन तीस अंश का मान रख के इसको हल करेंगे, लेकिन आपको साठ विधि बताते हैं कि टू टेन ए बराबर one plus tan square A, जो कि फार्मूला होता है साइन टू ए का। डायरेक्ट याद रखिए फ्रेंड्स, जब बहुविकल्पी में पूछेगा तो इसी प्रकार से लगाइएगा। साइन टू ए होगा, देखिए अब साइन टू, देखिए ए का मान कितना, ए का मान यहाँ पे तीस है तो तीस रख लीजिए। अब देखिए साइन तीस दुना के साठ, यानी कि आपका आंसर निकल गया, चुटकियों में निकल गया नहीं फ्रेंड्स। देखिए इसमें सही जवाब क्या होगा, साइन ये ए वाला सही होगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे ए सही होगा, लेकिन आपको लगाना होगा यदि लांग विधि से तो कैसे लगाएंगे। यहाँ पे क्या करते हैं फ्रेंड्स, देखिए टू टेन ए के जगह कितना है, तीस अंश है, वन प्लस टेन स्क्वायर तीस अंश। देखिए इसको कैसे आप लगाएंगे लांग विधि से। देखिए दो गुणे टेन तीस अंश का मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो टेन तीस अंश का मान वन अपान रूट थ्री होता है, वन प्लस टेन तीस अंश का मान वन अपान रूट थ्री का स्क्वायर होता है। ठीक है, दोनों विधि बता दे रहे हैं फ्रेंड्स, जो आपको बेटर लगे उससे आप लगाइएगा। देखिए दो का वन में करेंगे दो बटा के कड़ी में तीन हो जाएगा। देखिए वन प्लस एक बटा के रूट थ्री का करेंगे स्क्वायर तो एक बटा के तीन हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करेंगे, दो बटा के रूट थ्री, देखिए इसको हल करें तीन एक तीन, तीन और एक कितना हो जाएगा चार बटा के तीन। ठीक है, अब इसको क्या करेंगे, भिन्न पलट जाता है, दो बटा के रूट थ्री हुआ गुणे ये तीन बटा कितना हो जाएगा चार, दो एक दो, दो दूना के चार, यानी यहाँ पे आया दो बटा के रूट करोड़ी में थ्री। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या करेंगे कि रूट थ्री का परिमेयकरण करेंगे तो कड़ी थ्री का ऊपर गुणा अंश में होगा, कड़ी थ्री का हर में होगा। देखिए गुणा करेंगे तो रूट थ्री हो जाएगा और यहाँ पे दो गुणे कड़ी थ्री कड़ी थ्री का करेंगे थ्री होगा। देखिए तीन से तीन कट गया, करड़ी थ्री बटा के टू, ये बताइए करड़ी थ्री बटा के टू किसका मान होता है? तो करड़ी थ्री बटा के टू जो होता है साइन साठ अंश का मान होता है। देखिए इस प्रकार से तो साइन साठ अंश तो ऑप्शन में देखिए आप इस विधि से लगाइएगा तो ये बहुविकल्पीय हल करने के लिए सबसे आसान है। बस याद रखिएगा कि टू टेन है वन प्लस टेन स्क्वायर है तो उसे साइन टू ए रखते हैं, डायरेक्ट एक लाइन में निकल जाएगा। यदि लांग विधि से आप लगाना चाहते हैं तो लांग विधि से इस प्रकार से लगेगा। यहाँ पे दोनों विधि आपको बता दी, एक ट्रिक वाला फार्मूला से एक इस प्रकार से, तो आप दोनों विधि से सवाल को लगा सकते हैं आसानी से, ठीक है। अब फ्रेंड्स चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, देखिए इसको भी आपको बता देते हैं साठ विधि से। देखिए क्या है कि टू टेन तीस अंश upon one minus tan square तीस अंश बराबर होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या करना है, आपको ये फार्मूला याद रखना जिससे आसानी से लग जाए। फ्रेंड्स एक चीज़ याद रखिएगा कि ये प्रश्न आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सभी पूछे गए हैं, ठीक है, इसीलिए आप इसको आसानी से और धैर्यपूर्वक लगाइएगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे फार्मूला याद रखिएगा, two tan A upon one minus tan square A, ये फार्मूला जो होता है टेन टू ए का होता है। किसका होता है? टेन टू ए का। यहाँ पे मान रखिए, देखिए टेन, देखिए टू ए की जगह कितना है तीस है, तो तीस का ले कितना हो जाएगा टेन साठ अंश का। तो इसमें सही जवाब क्या होगा, ये होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि अभी ऊपर बताए हैं तो साइन साठ अंश आया है, अभी यहाँ पे सवाल बताए हैं तो यहाँ पे टेन साठ अंश आ रहा है। देखिए फ्रेंड्स इसमें क्या है आपको कि देखिए यहाँ पे फार्मूला आप याद रखिएगा, two tan A upon one plus tan square A रहेगा, तो इसको क्या लिखते हैं, साइन टू ए का फार्मूला होता है। किसका फार्मूला होता है, साइन टू ए का। इसके अलावा फार्मूला आप याद रखिएगा, two tan A upon one minus tan square A रहेगा, तो ये होता है टेन टू ए का, ठीक है। देखिए यदि प्लस यहाँ पे लिखा रहेगा तो साइन टू ए का रहता है, यदि यहाँ पे माइनस रहेगा तो किसका रहेगा, टेन टू ए का। तो इसको याद रखिएगा, तुरंत आप एक लाइन में सवाल को लगा सकते हैं। समझ में आ गया हो फ्रेंड्स, इस फार्मूला को आप लिख लीजिएगा, ठीक है, जिससे बहुविकल्पी आता है तो आपको लांग विधि से लगाने की आवश्यकता नहीं, आप साठ विधि से तुरंत लगा के आंसर बता सकते हैं। ये चीज़ समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे सवाल आया आपका। अब देखिए कि वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस अंश upon one plus tan square पैंतालीस का मान कितना होगा। ऑप्शन दिया है कि टेन नब्बे अंश होगा, एक होगा, साइन पैंतालीस या जीरो होगा। देखिए फ्रेंड्स इसको आपको लगाने के लिए क्या करना है, बस एक ट्रिक है। ट्रिक क्या है, बस यहाँ पे मान रख लीजिए, सबसे सिंपल तरीका। देखिए वन माइनस टेन स्क्वायर पैंतालीस, टेन पैंतालीस अंश का मान क्या होता है एक, एक का स्क्वायर कर लीजिए बटा के वन प्लस टेन पैंतालीस अंश का मान एक, एक का स्क्वायर एक। देखिए one minus one, one plus one, देखिए वन माइनस वन जगह जीरो, एक एक कितना होगा दो, और दो का भाग जीरो में देंगे तो जीरो आ जाएगा। देखिए आसानी से लग गया। इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है, देखिए फ्रेंड्स, एक चीज़ ध्यान दीजिए आप कि आपको यहाँ पे लॉन्ग विधि और शॉर्ट विधि दोनों विधि बता रहे हैं और ये जितने भी प्रश्न लिए हैं आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। आप पूरे क्वेश्चन को ध्यान से ज़रूर देखिए और यदि वीडियो आपको पसंद आए साथ में तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चलिए पाँचवें नंबर के सवाल को देखते हैं। साइन टू ए बराबर टू साइन ए तब सत्य होता है जबकि ए बराबर है, यानी यहाँ कहने का मतलब है कि ए का मान ज्ञात करना है। देखिए अब यहाँ पे ए का मान ज्ञात करना कितना आसान है, चलिए यहाँ पे बताते हैं, फिर इसका शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे। देखिए कैसे बताएंगे, पहले इसको देख लेते हैं। साइन टू ए बराबर टू साइन ए, देखिए यहाँ पे साइन टू ए का फार्मूला होता है टू साइन ए और क्या होता है कास ए होता है, ठीक है। यहाँ पे टू साइन ए होता है, देखिए दो से दो कट जाएगा, साइन ए से साइन ए कट जाएगा, यहाँ बचेगा कास ए, यहाँ पे जब ये कट गया तो बचेगा एक। अब बताइए फ्रेंड्स यहाँ पे कास ए हुआ, ठीक है। अब कास ए के रूप में बताना एक किसका मान होता है, तो आपको पता होगा कास जीरो अंश का मान क्या होता है एक, ये कास से कास हट जाता है तो ए बराबर कितना हो गया आपका जीरो अंश हो गया, ये इसका ए बराबर हो गया जीरो अंश। अब देखिए फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ए। अब देखिए इसका शॉर्ट ट्रिक क्या है फ्रेंड्स, आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको देखिए पारी पारा क्या करेंगे, जैसे साइन टू ए शॉर्ट विधि देखिए, यदि ये चीज़ नहीं समझ में तो इस तरह देख लीजिए, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से ऑप्शन को उठाएंगे और यहाँ पे रख के देखेंगे किस पे दोनों मान बराबर हो रहा है। देखिए जैसे यहाँ से मान लीजिए साइन टू, चलिए ए का मान कितना, यहाँ से जीरो अंश रख लेते हैं, टू साइन ए का मान कितना रखते हैं जीरो अंश। इसको हल करके देखिए कि दोनों पक्ष बराबर आ रहा है कि नहीं। देखिए साइन टू का जीरो में करेंगे जीरो हो जाएगा, टू साइन जीरो अंश, देखिए साइन जीरो अंश का मान क्या होता है जीरो अंश, दो गुणे साइन जीरो अंश का मान जीरो, तो जीरो बराबर जीरो, तो इसका मान ए का कितना होगा जीरो अंश वाला ही होगा। यदि आपका जीरो पे बराबर नहीं होता तो आप तीस पे रख के हल कर लेते, दोनों पक्ष जिस मान पे बराबर होगा वही आपका आंसर होगा। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको दोनों विधि बता दिए, जो आपको इसमें से अच्छा लगे उस विधि से आप इस सवाल को हल जरूर कीजिएगा, ठीक है। आप यदि पेपर देखे होंगे तो आपको पेपर पता होगा कि इसमें सवाल कितने पूछते हैं, ठीक है। अब देखिए यदि छठवां नंबर का सवाल है, यदि साइन थीटा बराबर तीन बटा के पाँच तो टेन थीटा का मान यहाँ पे आपको बताना है। देखिए टेन थीटा का मान आप कैसे बताएंगे, चलिए यहीं पे हल कर लेते हैं। देखिए साइन थीटा बराबर तीन बटा के पाँच, इसको देखिए आपको बताते हैं साठ विधि से। साइन थीटा बराबर तीन बटा के पाँच है, साइन थीटा का फार्मूला क्या होता है, तो साइन थीटा का होता है लंब बटा कर्ण। अभी ऊपर पहला सवाल यही बताए, लंब बटा के कर्ण होता है। यहाँ हो गया तीन, यहाँ हो गया पाँच, ठीक है। यहाँ से देखेंगे तो लंब कितना हुआ आपका, लंब को देखेंगे तो लंब हुआ आपका तीन, और कर्ण कितना हुआ फ्रेंड्स, कर्ण हुआ पाँच। देखिए फ्रेंड्स तीन आया पाँच हुआ, तो इसका मतलब जब तीन और पाँच हुआ तो आपको बताया कि जब तीन और पाँच देता है तो उसमें एक और मान होता है चार होता है, तो यहाँ तीन चार पाँच का रेशियो बनता है। यहाँ पे ये पता चल गया कि लंब है, क्या है, लंब है। यह क्या है आपका, कर्ण है। तो इसका मतलब ये एक भुजा बच रहा है, ये आधार हो जाएगा। बिना पाइथागोरस प्रमेय लगाए इसे पहचान सकते हैं। अब देखिए क्या पूछा है, टेन थीटा। यहाँ पे टेन थीटा बराबर फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के आधार। क्या होता है फ्रेंड्स, लंब बटा के आधार। लंब कितना है तीन, आधार कितना है चार। देखिए बिना पाइथागोरस प्रमेय लगाए आप आसानी से इसका आंसर निकाल लिए कि नहीं निकाल लिए, तो इसका सही जवाब होगा तीन बटा के चार, तो इसका सही जवाब ए वाला होगा, ठीक है। तो आप ये रेशियो जरूर याद रखिएगा, तीन चार पाँच का रेशियो होता है, ठीक है। तो इस पे आप आसानी से बहुविकल्पी प्रश्नों को आप आसानी से लगा सकते हैं, कुछ सेकंडों में लगा सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आपको सिर्फ बता रहे हैं तो समय लग रहा है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए सातवां नंबर का सवाल है कि साइन पंद्रह अंश बटा कास पचहत्तर अंश का मान होगा। देखिए इसको ट्रिक से कैसे लगाएंगे आप, कुछ सेकंडों में लगा देंगे, लेकिन पहले इसका लांग विधि बताते हैं, फिर इसका साठ विधि हम बताते हैं। पहले लांग विधि देख लीजिए। यहाँ पे साइन पंद्रह अंश अपान कास पचहत्तर अंश है, इसको हल कैसे करेंगे। देखिए इन दोनों में से किसी एक का मान चेंज करना होता है, तो देखिए यहाँ पे चेंज करते हैं, यहाँ पे लिख देंगे कास, ठीक है, नहीं सॉरी दोस्तों यहाँ पे कितना है साइन है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे साइन। देखिए यहाँ पे लिखिएगा नब्बे, नब्बे में से कितना घटाएंगे तो पंद्रह आएगा, तो आप बताएंगे पचहत्तर, ठीक है, बटा के कास पचहत्तर। देखिए नब्बे में से पचहत्तर घटा के देख लीजिए पंद्रह ही होगा। अब यहाँ पे देखिए अगला स्टेप, चलिए यहाँ बता देते हैं आपको कि साइन नब्बे माइनस थीटा क्या लिख सकते हैं, कास थीटा, ये फार्मूला आपको पता है, थीटा की जगह पचहत्तर है तो पचहत्तर लिख लेते हैं, अपान यहाँ पे कास पचहत्तर अंश होगा, ठीक है। देखिए ये पूरा कट जगह बराबर है, तो यहाँ पे कितना होगा एक, इसका सही जवाब क्या होगा एक वाला, बी वाला ऑप्शन सही होगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसका ट्रिक क्या है, इसका ट्रिक देखिए एकदम आसान है, बिना लगाए आप बता सकते हैं इसका आंसर। देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो कोण देगा ना अंश और हर में, बस इसमें इन दोनों कोणों का योग कीजिएगा। देखिए पचहत्तर पंद्रह जोड़ेंगे नब्बे, जैसे ही ये नब्बे आएगा तो इसका आंसर हमेशा एक ही होता है, ये चीज़ जानते रहिए। इन दोनों कोणों का मान यदि नब्बे हुआ तो उसका मान हमेशा कितना होगा, एक होगा। तो इसको बिना लगाए भी आप ट्रिक से तुरंत आंसर बता सकते हैं कि इसका आंसर कितना होगा, एक होगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा ट्रिक भी। चलिए अगले नंबर के सवाल को आपको इसी प्रकार से लगा के दिखाते हैं। आठवां देखिए, अब यहाँ पर क्या करना है, साइन नौ अंश बटा कास इक्यासी अंश का मान होगा, ये ऑप्शन दिया आपके सामने। अब इसमें देखिए इन दोनों का आपस में जोड़िए पहले, जब इक्यासी में नब्बे नौ जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, नब्बे अंश होगा। जैसे ही नब्बे अंश होगा तो इसका मान कितना होगा, एक होगा। देखिए कितने समय लगा है, मात्र एक सेकंड में आप इस सवाल को आंसर निकाल लेंगे, यानी एक हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल जो है देखिए यहाँ पे क्या है कि sine square theta my dot sec square theta का मान ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दिया है आपका कि sine square theta dot sec square theta. देखिए साइन स्क्वायर थीटा डॉट का मतलब गुणा होता है, सेक स्क्वायर थीटा का मतलब क्या हो सकता है, सेक का उल्टा क्या होता है, कास होता है, कास स्क्वायर थीटा हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे लिखना होगा तो साइन स्क्वायर थीटा बटा के कास स्क्वायर थीटा लिख सकते हैं। और देखिए यहाँ पे स्क्वायर इस पे भी स्क्वायर इसके भी है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं साइन थीटा बटा के कास थीटा और यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए साइन थीटा बटा कास थीटा क्या लिख सकते हैं, टेन थीटा, तो यहाँ टेन स्क्वायर थीटा, तो इसका सही जवाब क्या होगा, टेन स्क्वायर थीटा, तो इसका सही जवाब सी वाला होगा, तो टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल देखिए, देखिए अगला नंबर का जब सवाल लगाएंगे फ्रेंड्स तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। <clears throat> दसवां नंबर का सवाल है कि टेन थीटा बराबर साइन थीटा, तो थीटा का मान यहाँ पे क्या होगा। देखिए एक तो ट्रिक वाला बताते हैं कि आप क्या कीजिएगा कि क्रम से पैंतालीस थीटा का मान पैंतालीस अंश, यहाँ भी यहाँ भी दोनों साइड रख के देखिएगा किस पे ये दोनों मान बराबर होगा वही वाला आंसर आपका सही होगा। एक तो ये तरीका है। अगला तरीका क्या है उसको लगा के बताते हैं। देखिए अगला तरीका क्या है कि टेन थीटा बराबर साइन थीटा, टेन थीटा क्या लिख सकते हैं, अभी बताए हैं कि टेन थीटा को साइन थीटा बटा कास थीटा लिखा जा सकता है और बराबर साइन थीटा होता है। देखिए साइन थीटा से साइन थीटा कट जाएगा। अब यहाँ पे क्या होगा कि एक बटा के कास थीटा होगा और बराबर एक होगा, ठीक है। जब कटा है तो एक होगा, तिर्यक गुणा कर लीजिए, एक बराबर क्या हो जाएगा कास थीटा। ये बताइए कि थीटा जब होता है कास थीटा तो कास के रूप में किसका मान एक होता है, तो आपको पता है कि कास जीरो अंश का मान कितना होता है, ये जीरो अंश है, ठीक है, कास थीटा। तो ये कास से कास कट जाएगा तो जीरो, यानी थीटा का मान कितना हुआ जीरो अंश। तो इसका सही जवाब क्या होगा फ्रेंड्स, डी वाला होगा। अब इसका ट्रिक क्या था, देखिए फ्रेंड्स ट्रिक यही है कि देखिए यहाँ पे टेन थीटा, थीटा की जगह कितना है जीरो अंश रख लेते हैं, यहाँ थीटा नहीं, यहाँ जीरो अंश बराबर साइन जीरो अंश रख के देखिए, टेन जीरो अंश का मान जीरो, साइन जीरो अंश का मान जीरो, जिस पे दोनों मान जीरो होगा वही वाला आंसर आपका करेक्ट होता है। तो इसका सही जवाब होगा ये। ये इसका लांग विधि था, यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, लांग विधि ये है, शॉर्ट विधि ये है, शॉर्ट विधि से ऐसे बहुविकल्पी प्रश्नों को लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको दोनों विधि साथ में बता रहे हैं, जिससे जो विधि आपको पसंद है उस विधि से बहुविकल्पी प्रश्नों को आप साथ में हल कीजिएगा। यहाँ पे वही बहुविकल्पी प्रश्न लिए गए हैं जो आपके पेपर में कई बार रिपीट हो चुके हैं और यहीं से आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जीरो अंश से बड़ा नब्बे अंश से छोटा थीटा का मान है के लिए कास नब्बे माइनस थीटा का मान बताना है। देखिए यहाँ भी इसका कोई मतलब नहीं, मतलब यही कहने का कि थीटा का जो मान है जीरो नब्बे अंश के बीच में होना चाहिए। अब यहाँ पे कास नब्बे माइनस थीटा को क्या लिखा जाता है, तो आपको पता होगा कास नब्बे माइनस थीटा बराबर यह क्या होता है फार्मूला साइन थीटा, क्या होता है कास नब्बे माइनस थीटा को क्या लिखा जाता है, साइन थीटा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स ये बारहवां नंबर का सवाल है, यदि टेन थीटा का मान दिया ए बटा के बी हो तो B sine theta minus A cos theta upon B sine theta plus A cos theta. देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को जब आप पढ़े होंगे तो लॉन्ग विधि से पढ़े होंगे, ठीक है। यहाँ पे आपको कैसे बताते हैं आप आसानी पूर्वक सिंपल तरीका से सीखिए। देखिए यहाँ पे जो सवाल है ध्यान से जब देखेंगे सवाल को तो B sine theta minus A cos theta upon B sine theta plus A cos theta, यहाँ टेन का दिया है तो हम क्या करेंगे फ्रेंड्स कि आपको टेन बराबर पता है कि टेन थीटा बराबर क्या होता है कि साइन थीटा बटा के कास थीटा, और इसको कितना लिख सकते हैं ए अपन बी, ठीक है, लिख सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से क्या करेंगे, साइन अंश में होना चाहिए और हर में क्या होना चाहिए कास थीटा। यहाँ से क्या करेंगे कि देखिए कास थीटा को कॉमन लीजिएगा, जब यहाँ से कास थीटा कॉमन लेंगे, देखिए अंश में कास थीटा कॉमन लेते हैं तो यहाँ से बचेगा बी, यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन थीटा, और जब कॉमन लेते तो बटा क्या हो जाएगा कास थीटा हो जाएगा माइनस ए, यहाँ से कास थीटा लिए तो ए हो जाएगा बटा के। अब यहाँ पे देखिए यहाँ से भी ऊपर से यदि अंश से हम कास थीटा लिए तो हर से भी कास थीटा ही कॉमन लीजिएगा, तो यहाँ से कास थीटा कॉमन लेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा बी, यहाँ पे लिखा है साइन, देखिए यहाँ पे साइन लिखा है तो साइन लिखेंगे बटा के ये कास हो जाएगा, इसलिए कि कॉमन लेंगे इसके हर में होगा प्लस यहाँ से कास थीटा कॉमन ले लेगा तो ए बचेगा, ठीक है। देखिए ये इससे कट जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स अगला स्टेप में क्या करना है आपको कि बी गुणे साइन थीटा बटा कास थीटा, साइन थीटा बटा कास थीटा क्या लिख सकते हैं ए अपान बी, तो यहाँ पे बस ए अपान बी रख के हल कर लीजिए, A upon B minus A upon B गुणे यहाँ पे साइन थीटा बटा कास थीटा क्या लिख सकते हैं A upon B plus A, ठीक है। अब देखिए इसको हल कीजिए, देखिए कैसे हल करेंगे। देखिए बी से बी कट जाएगा, इस बी से बी कट जाएगा, तो ए देखिए यहाँ ए बचेगा, ए में से जाएगा जीरो, यहाँ ए कितना हो जाएगा टू ए, जब भाग देंगे तो कितना होगा जीरो। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका क्या होगा जीरो। तो इसका सही जवाब क्या होगा डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। देखिए इसको आप पढ़े होंगे तो पाइथागोरस प्रमेय लगा के लंबकर्ण आधार साइन थीटा कास थीटा का मान निकाले होंगे इस तरह त्रिभुज बना के, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि ये त्रिभुज बना के आपको नहीं लगाना, जैसे बताएं इसी प्रकार से आप इस सवाल को आसानी से लगा सकते हैं कुछ सेकंड में, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है ये देखिए, देखिए नौ sec square A minus nine tan square A बराबर है। अब ये बराबर किसके है, देखिए यहाँ से जब ध्यान से देखेंगे इस सवाल में, ठीक है, तो दोनों में क्या है नौ कॉमन है, तो यहाँ से नौ कॉमन ले लीजिएगा, तो यहाँ बचेगा क्या सेक स्क्वायर ए माइनस यहाँ से बचेगा टेन स्क्वायर ए, देखिए फ्रेंड नौ गुणा sec square A minus tan square A का मान कितना होता है तो आपको पता होगा एक होता है, तो नौ का एक में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा नौ। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। ठीक है, कितना समय लगा आपको लगाने में, नौ दोनों में कॉमन है तो नौ और sec square theta sec square A minus tan square A का मान एक होता है तो नौ एक नौ हो गया, आसानी से लग गया। अब देखिए अगले नंबर का सवाल है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं यदि सेक थीटा बराबर दो तो थीटा का माप होगी, यानी मान ज्ञात करना। अब देखिए आपको पता है, यहाँ पे देखिए, चलिए यहीं पे लगा देते हैं, यहाँ पे देखिए, ठीक है, देखिए सेक थीटा का मान कितना होता है, देखिए यहाँ पे लिखेंगे सेक थीटा बराबर सेक थीटा का मान कितना होता है फ्रेंड्स, तो आपको ये मान पता होना चाहिए कि सेक थीटा का मान कितना होता है। ठीक है, तो यहाँ जब सेक थीटा का देखेंगे तो यहाँ सेक थीटा का मान होता है साठ अंश, कितना होता है साठ अंश। ठीक है, यानी सेक थीटा बराबर दो दिया है तो ये कितने का मान होगा, सेक साठ अंश का होगा। कितना का, सेक साठ अंश का। सेक से सेक आपको हट जाएगा तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा साठ अंश। लेकिन इसमें देखिए आंसर में कहीं मिला है, पाई के रूप में दिया है, तो इसको पाई के रूप में बदलने के लिए ध्यान दीजिए। देखिए साठ अंश को पाई में बदलने के लिए आपको पाई बटा के एक सौ अस्सी अंश से गुणा करना रहता है। जीरो से जीरो कटेगा, छः कम छः छत्तीस अट्ठारह, कितना होगा पाई बटा के तीन। तो इसका सही जवाब क्या होगा, पाई बटा के तीन। तो इसका सही जवाब आपका बी वाला करेक्ट होगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट आपके चौदह क्वेश्चन लिए थे, जहाँ से आपके बोर्ड के एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल बनते हैं और triconmity से यहीं से सवाल बनेगा, ये जानते रहिए फ्रेंड्स। जो सवाल आप चौदह कराएं इसी में से आपके बोर्ड के एग्जाम में triconmity से बनेगा। इन सवालों को आप एक दो बार जरूर हल कर लीजिएगा, जिससे बोर्ड के एग्जाम में आपसे किसी प्रकार की गलतियां न हो। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स आपको एक चीज़ बता दें कि आपको सभी सब्जेक्ट का, ठीक है, सभी विषय का हम चैप्टर वाइज जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट बनते हैं आपके पेपर के लिए, ठीक है, चैप्टर वाइज मैथ का, इंग्लिश का, सामाजिक विज्ञान, जितने भी विषय हैं, छहों विषय, उन छहों विषयों को आपको चैप्टर वाइज बहुविकल्पी प्रश्न हल कराएंगे, ठीक है।